नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं Manchaha News में, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। शाम की गुड इवनिंग के साथ एक बार फिर आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर कि जहां एक तरफ भारत ने मैच चार जीरो से जीतकर न्यूजीलैंड में अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है और इतिहास रचा है, तो वहीं दूसरी ओवर Teamindia के ऊपर जुर्माना लगाया गया है। Teamindia के साथ साथ विराट कोहली पे भी जुर्माना लगाया गया लगाया गया है। अब आइए हम आपको बताते हैं कि आखिर इंडिया की एक तरफ जहां खुशी थी तो वहीं दूसरी तरफ गम भी था, क्योंकि इंडियन प्लेयरों और पूरे टीम के ऊपर जुर्माना लगाया गया था। आइए बताते हैं कि किस बात के लिए Teamindia के ऊपर जुर्माना लगाया गया था। बता, बताते चले कि न्यूजीलैंड के खिलाफ चौथे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में धीमी ओवर गति से गेंदबाजी के लिए भारतीय टीम पर मैच फीस का चालीस प्रतिशत जुर्माना, जुर्माना लगाया गया। ICC match referee Chris Broad ने विराट कोहली की टीम पर शुक्रवार को तय समय में दो ओवर पीछे रहने के बाद यह जुर्माना लगाया है। एक तरफ जहां मैच भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया जा रहा था, जहां पे टी ट्वेंटी मैच के मैच इतना रोमांचक हुआ कि मैच सुपर ओवर तक जाता है और Teamindia फिर सुपर ओवर में मैच जीतती है, लेकिन एक तरफ जीत की खुशी और दूसरे तरफ Teamindia के ऊपर जुर्माना। ICC ने अपने बयान में कहा कि भारतीय टीम ने खिलाड़ियों और सहयोगी स्टाफ के लिए आचार संहिता की धारा दो दशमलव दो दो का उल्लंघन किया है, जो अंतर्राष्ट्रीय मैच में धीमी ओवर गति से गेंदबाजी करने से संबंधित है। इसमें हर ओवर के लिए खिलाड़ियों पर मैच फीस का बीस प्रतिशत जुर्माना लगाने का प्रावधान भी है। अब आगे हम आप बताएंगे कि विराट कोहली जो जीत के साथ इतनी बड़ी भूमिका में नजर आ रहे थे, वहीं पे Teamindia और सिर्फ सिर्फ Teamindia नहीं कह सकते, Teamindia के जो स्टाफ हैं, कोचेस हैं, सबके ऊपर जुर्माना भी लगाया गया। वहीं अगर बताते चले तो मैदानी अंपायर क्रिस ब्राउन और सैन हैंग के साथ तीसरे अंपायर एस्ले मेहरोत्रा ने भी टीम पर आरोप लगाया है। कप्तान कोहली ने इस जुर्माने को स्वीकार कर लिया है, जिससे इस मामले की औपचारिक सुनवाई की जरूरत नहीं पड़ी। हालांकि बता दूं कि मैच भारत ने मैच सुपर में जीता और सीरीज में चार जीरो की बढ़त ले ली। अब वहीं फिर भारत का मुकाबला कल यानी कि रविवार दो फरवरी को होने वाला है, जहां पे भारत पांच मैचों की श्रृंखला में टी ट्वेंटी श्रृंखला में चार जीरो से अजय बढ़त बना चुकी है। तो वहीं पांचवें मैच में भारतीय टीम अपने बेंच स्ट्रेंथ को आजमाना चाहेगी, जिसमें खासकर सारा दारोमदार ऋषभ पंत के ऊपर रहेगा, जिसकी नज़रें लगातार टिकी हुई कि ऋषभ पंत को लगातार मैचों से बाहर रखा गया है। वहीं अगर फैंस की भी देखें तो फैंस भी लगातार उनको बाहर टीम से रखने के बाद काफ़ी हैरान है, और जिस तरह से संजू सैमसन को मौका दिए जाने के बाद भी संजू सैमसन ने अपनी भूमिका को अभी तक Teamindia के लिए प्ले नहीं कर पाया है, तो कहीं ना कहीं ये साबित होता है कि कल के मैच में होने वाले एक बड़ा फेरबदल बदलाव देखा जा सकता है। तो इसी प्रकार की और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने बेल आइकन को दबा लीजिए। और जितने भी क्रिकेट की खबरें हैं, जितने भी इंटरटेनमेंट फिल्मी दुनिया की खबरें हैं, आपको सब इस चैनल पर मिलेगी। तब तक के लिए नमस्कार।